नमस्कार। स्टूडेंट को सुसाइड करने से कैसे रोके? आजकल स्टूडेंट की सुसाइड करने की घटनाएं बहुत बढ़ रही है। आए दिन सुनते हैं कि आज वहाँ सुसाइड कर लिया, आज वहाँ कर लिया। अभी हाल ही में लेटेस्ट घटना बताता हूँ। कोटा में नीट की तैयारी कर रहे 3 छात्रों ने अभी 3 दिन पहले आत्महत्या कर ली। और अभी हाल ही में एक सर्वे आया कि इस देश में, अपने इंडिया में सबसे ज़्यादा अगर कोई आत्महत्या करता है तो वो किसान, उसके बाद करता है तो स्टूडेंट, और फिर गृहिणियाँ आत्महत्या करती है। हर साल 13 से 15 हजार स्टूडेंट आत्महत्या कर लेते हैं। क्यों करते हैं? फेल होने का दबाव या फेल हो जाना, माँ बाप का डर, समाज का डर, आखिर इन कारण से स्ट्रेस, इन वजह से स्टूडेंट्स आत्महत्या कर लेते हैं, सुसाइड कर लेते हैं। तो आखिर क्या करे स्टूडेंट और क्या करे माँ बाप, कैसे स्टूडेंट को सुसाइड करने से रोके, आखिर क्या करना चाहिए? आज का टाइम इतना हाई लेवल का हो गया कि स्टूडेंट के ऊपर इतना स्ट्रेस रहता है कि वो स्ट्रेस सहन नहीं कर पाता, और एक दिन ऐसा आता है कि वो स्ट्रेस के साथ में अपनी मौत को गले लगा लेता है। तो आखिर स्टूडेंट को सुसाइड करने से कैसे रोके, माँ बाप को क्या ध्यान रखना होगा, स्टूडेंट को क्या ध्यान रखना होगा, आज अपन इसके बारे में अपन जानेंगे। सबसे पहले तो मैं स्टूडेंट की बात करूंगा। स्टूडेंट को अगर थोड़ा सा भी ख्याल आए आत्महत्या का, सुसाइड करने का, तो सबसे पहले स्टूडेंट एक बात ध्यान रखना, मैं आपको आज कह रहा हूं, आप घर से बाहर पढ़ाई कर रहे हैं, माँ बाप साथ में नहीं है, आप अकेले हो और आप पढ़ाई करो, जैसे ही मन में ख्याल आए आत्महत्या का, सुसाइड का, तुरंत कॉल करना अपने मम्मी पापा, चाहे रात की 12 बज रही हो, चाहे रात की 2 बज रही हो, चाहे रात की 3 बज रही हो, तुरंत कॉल करना अपने मम्मी पापा को, उनके बारे में सोचना। जैसे ही आपके एक हल्का सा भी, एक माइनर सा भी ख्याल आए आत्महत्या का, तो कॉल लगाना अपने मम्मी पापा को और मम्मी पापा से बात करना। लेकिन ये मत कहना कि मम्मी पापा मेरे मन में सुसाइड का ख्याल आया, ये मत कहना उनको, बस उनसे बात करना और कहना कि बस रात को 12 बज रही है फिर भी कॉल करना, कहना कि मेरी इच्छा हो रही है आपसे बात करने की, इसलिए मैं आपसे बात कर रहा हूं। तो जब आप अपने मम्मी पापा से रात के 12 बजे 1 बजे बात करेंगे ना, तो आपके मन की पीड़ा वो समझ जाएंगे, वो आपसे प्रेम से और प्यार से बात करेंगे, वो आपको दिलासा देंगे, वो आपको हिम्मत बनाएंगे।
तो आपका जो नेगेटिव थॉट दिमाग में आया ना, वो तुरंत निकल जाएगा। तो स्टूडेंट सबसे पहले ध्यान रखें, जब भी आपके मन में ख्याल आए आत्महत्या का तो तुरंत फोन करना अपने मम्मी पापा को, और अगर फोन नहीं उठे तो कोई बात नहीं, अपने मम्मी पापा के बारे में सोचना, अपने परिवार के बारे में सोचना, अपनी फैमिली के बारे में सोचना कि अगर मैंने सुसाइड किया तो क्या मेरे सुसाइड करने से मेरे मम्मी पापा की प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी, मेरी फैमिली की प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी, या मेरे समाज में सुसाइड करने से मेरे समाज में कोई फर्क पड़ेगा? ये सोचना। आपके जाने से, आपकी आत्महत्या करने से आपके समाज पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आपकी फैमिली की स्थिति और अच्छी नहीं होगी। आपकी आत्महत्या करने से उनकी स्थिति और बिगड़ जाएगी, वो और डिस्टर्ब हो जाएगी। इसलिए स्टूडेंट जब भी आत्महत्या का ख्याल आए तो तुरंत मम्मी पापा के बारे में सोचे, तुरंत अपनी फैमिली के बारे में सोचे, तुरंत अपने मम्मी पापा से बात करें। और ये मत कहना कि मैं सुसाइड कर रहा हूँ, बस उनसे प्यार भरी बात करना। और बहुत से माँ बाप भी ऐसे होते हैं, पता है आपको, कि वो बच्चों को जबरदस्ती पढ़ने भेज देते हैं। ये माँ बाप के लिए मैं कह रहा हूं कि अगर सबसे पहले तो अपने बच्चे को तैयार करें, उससे पूछे कि क्या तू क्या करना चाहता है, अगर वो अग्री हो तो उसे पढ़ने भेजे। कहीं पे भी कोटा कोचिंग करने के लिए, दिल्ली कोचिंग करने के लिए, कहीं पे भी भेजे। अगर वो if he will ready, वह तैयार हो तो उसे भेजना। वो तैयार ना हो उस पढ़ाई के लिए तो उसे जबरदस्ती कोई सब्जेक्ट मत दिलाना, जबरदस्ती कोई विषय में उसे मत भेजना। आपने 3 इडियट देखी होगी, उसमें जबरदस्ती आर माधवन को इंजीनियर बनने के भेज दिया जाता है उनके माँ बाप के द्वारा। लेकिन आर माधवन को क्या बनना होता है? एक फोटोग्राफर बनना होता है। तो वो वहां इंजीनियर की पढ़ाई ढंग से नहीं कर पाता है, स्ट्रेस रहता है दिमाग में, और उसका मन कहाँ रहता है? फोटोग्राफी पे रहता है। तो माँ बाप भी पहले सोच ले कि अपने बच्चे को जबरदस्ती ना भेजे, अपने बच्चे की इच्छा जाने तभी उसे भेजे। अगर आप उसे जबरदस्ती भेजोगे ना, हो सकता है कि आपका बच्चा गलत दिशा में चला जाए, आपका बच्चा भी सुसाइड नहीं कर ले। और 3 इडियट में एक रोल और था शरमन जोशी का। माँ बाप की अगर आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है ना, ठीक है, हर माँ बाप चाहता है कि मैं अपने बच्चे को अच्छी से अच्छी एजुकेशन दूं, लेकिन आजकल क्या होता है कि माँ बाप की आर्थिक कंडीशन अच्छी नहीं होती है, वो कुछ भी करके अपने बच्चे को बाहर पढ़ाई करने के लिए भेजते हैं। और शरमन जोशी 3 इडियट में भी शरमन जोशी को बच्चे की, उनके माँ बाप की स्थिति खराब होती है, आर्थिक स्थिति सही नहीं होती है, फिर भी उनको पढ़ने के लिए भेजते हैं। लेकिन शरमन जोशी को वहाँ स्ट्रेस आता है, दबाव आता है, और वो अपने परिवार के बारे में सोचता है कि मेरे माँ बाप कितने गरीब है, मेरी बहन की शादी करनी है, ये सब मैं कैसे करूँगा, जॉब नहीं लगेगी तो मैं पास नहीं होऊंगा। वो स्ट्रेस से वो आत्महत्या करने की कोशिश करता है और वो बिल्डिंग से कूद जाता है, लेकिन वो किसी तरह से बच जाता है।
तो ये माँ बाप का स्ट्रेस भी बच्चों को सुसाइड करने के लिए प्रेरित करता है। माँ बाप भी बार बार बच्चे को ये ना बोले कि हम तुम्हारी पढ़ाई के लिए इतना खर्च कर रहे हैं, पढ़ाई के लिए लोन चल रहा है, हम कैसी स्थिति है। बार बार बच्चे को अपने घर की स्थिति के बारे में अवगत न कराए बच्चे को। अगर आप माँ बाप अगर अपने बार बार अपने घर की स्थिति, लोन के बारे में, हर चीज़ के बारे में अगर आप अपने बच्चे को बताओगे ना, तो बच्चे का पढ़ाई में मन नहीं लगेगा। बच्चा हर वक्त आपके बारे में सोचता रहेगा और जब भी उसे कम मार्क्स आएंगे तो वो ऐसा सोच के सुसाइड करने की कोशिश कर लेगा। तो ऐसा कभी मत करना माँ बाप। और रही बात स्टूडेंट की, तो स्टूडेंट को मैं कह रहा हूं एक, कभी भी एग्जाम का तनाव न ले, मन में सोचे कि ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा फेल ही हो जाएंगे, दुनिया में और नहीं राहें हैं, नहीं राहें खुल जाएगी। क्या लोग जिन्होंने पढ़ाई नहीं की, क्या लोग सक्सेस नहीं हुए? सक्सेस हुए। इसलिए पढ़ाई को इतना इंपॉर्टेंस ना दे कि अपनी लाइफ से ज्यादा इंपॉर्टेंस ना दे। कुछ भी दर्द हो अपने अंदर तो खुलकर कहें। आप पढ़ाई कर रहे हो, अपने माँ बाप से दूर रह के पढ़ाई कर रहे हो, आप अकेले हॉस्टल में पढ़ाई कर रहे हो, मन में स्ट्रेस आता है, तनाव आता है, बिल्कुल होता है, तो खुलकर बोले, अपने मम्मी पापा को बोले, अपने यार दोस्तों को बोले और किसी न किसी करीबी को स्ट्रेस बोले। अपने स्ट्रेस को, अपने दुख को मन ही मन घुटन मत होने दे। अगर आप दुख को मन ही मन घुटन करोगे ना, तो वही घुटन एक न एक दिन सुसाइड में तब्दील हो जाती। नाचना, गाना, हंसना, खेलना, फिरना मत छोड़े। मनोवैज्ञानिक कहते हैं कि कोई भी कितना भी इंटेलिजेंट स्टूडेंट क्यों ना हो, वो 24 घंटे पढ़ाई नहीं कर सकता। पढ़ाई के लिए आप निश्चित समय फिक्स करें, थोड़ा समय अपने हॉबी के लिए भी निकालें। आपको लगता है मुझे मूवी देखना पसंद तो मूवी देखिए। आपको लगता है कि यार मुझे डांस करना पसंद है, मुझे घूमना पसंद है, तो घूमिए। थोड़ा तो अपने माइंड को रिलैक्स करिए। आप नंबर पाने की चाह में अंधी दौड़ में मत दौड़े, थोड़ी अपनी हॉबी को भी जिए, इससे आपका माइंड डाइवर्ट होगा। वरना आप नंबर पाने की चाह में 24 घंटे नहीं पढ़ सकते हो। 24 घंटे पढ़ने की चाह में आपका दिमाग खराब हो सकता है और आप सुसाइड की राह पर जा सकते हो। इसलिए स्टूडेंट ध्यान दे। एक बात ध्यान रखना कि बच्चे आपसे दूर रह के पढ़ाई कर रहे हैं। जब बच्चा आपके पास होता है ना, तो टीचर डांटते हैं या टीचर के कम नंबर आते हैं, तो फिर भी माँ और बाप दोनों में से एक न एक बच्चे को प्यार करता है, तो बच्चे को संबल मिलता है, तो बच्चे को कॉन्फिडेंस मिलता है। लेकिन बच्चा आपसे 200, 300, 400, 500 किलोमीटर दूर है और जब वहां उसको कौन संबल देने वाला होगा?
वहां उसको कौन हिम्मत देने वाला होगा, वहां उसका दर्द बांटने वाला कौन होगा? वहां वो अकेला होगा। उस अकेले को अपना दर्द बांटना होगा, उस अकेले को अपना दुख सहना होगा। इसलिए माँ बाप दूर रहकर उसे और दुख न दें। माँ बाप उसको सपोर्ट करें, माँ बाप उसकी हर दुख में उसको सपोर्ट करें। उसके कम नंबर आए तो आप ये मत कहना कि तेरे नंबर कम कैसे आए, हम यहाँ तेरे लिए रात दिन एक करके तेरे को पढ़ा रहे हैं, तू नंबर लाएगा तो हम, तू नंबर कम लाएगा तो हमारा क्या होगा, ऐसा कभी मत कहना। वो भी अपनी 100% कोशिश करता है। लेकिन अगर आप यहाँ बैठे बैठे अपने बच्चे को टॉर्चर करोगे ना वहाँ पर अकेले में, तो आपका बच्चा सुसाइड कर सकता है। इसलिए माँ बाप और स्टूडेंट ये ध्यान रखें। इस तरह से आप ध्यान रखोगे ना तो स्टूडेंट सुसाइड करने से अपने आप को रोक सकते हैं।